हाई गाईज वोलकॉम बैक आप सभी का अपने चानल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाईज आज के इस वीडियो में हम बात करने माले हैं आइफोन 13 उसे के लिए एक नए अपडेट के बारे में तो यह है 17.5 का बीटा 3 का निया स्टेबल अपडेट तो अगर आप से पास भी है आईफोन 13 तो आपको यह अपडेट कैसे शो कर सकते हैं तो आपको इसे कैसे इंस्टॉल करते हैं और साथ में बात करेंगे कुछ इंपोर्टन इंस्टॉलिंग टिप्स के बारे में जो कि आपका परफॉर्म करनी है अपडेट के पहले अपने आइफोन 13 को इंस्टॉल करने से पहले इस नए लेटास्ट अपडेट के उपर और कौन-कौन से नए फीचर आपको आइफोन 13 पे देखने को मिलेंगे आपको इस विडियो में पताने वाला हूँ, सब स्टाट करते हैं अज की से वीडियो को सबसे पहले तो आपशेट कर सकते हो इसकतेर को इस साइज है वो 6 GB आपको देखने को मलने वाला है और साथ में यहाँ पर आपके iPhone की जो storage है वो तक्रीबन 25 से लेकर 30 GB तक free होनी चाहिए ताकि आपके device जो है वो बिलकुल accurately काम करता रहे कोई भी उसमें आपको bugs देखने को ना मिल सके slow speed आपको देखने को ना मिल सके इसलिए अपनी iPhone की storage तो थोड़ी सी free up कर लें अगर आपको इस update को install करना है उसके पाद आपको यूज़ करना है Wi-Fi को क्योंकि आप इस update को अपने mobile data पे update नहीं कर सकते अगर आपके पास Wi-Fi 5G का है तो 5G Wi-Fi आप यूज़ करके काफी speed से आप इस update को install कर पाओगे अब बात करते हैं installing tips के बारे में कैसे आपको इसे install करना है 17.5K beta 3 के update को iPhone 13 की उपर उसके लिए आपको सबसे पहले जाना है अपनी Safari browser में और यहाँ से आपको type करना है Apple beta software program तो यह है Apple की official website तो यहाँ से आपको single tap करना है जैसे tap करोगे आपके सामने ये page open हो जाएगा तो यहाँ से आपको already a member की उपर tap करना है sign in के button पे जैसे sign in के option पे tap करोगे अब आपका जे वो device है वो आपकी face ID को use करेगा कुछ इस तरीके से आपको यहाँ से continue button की उपर tap करना है और आपका device आपकी face ID को sign in कर देगा आपकी Apple की official website की उपर और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके साथ आपकी Apple ID sign in हो चुकी है अब आपको swipe up करना है और यहाँ से आपको enroll your eyes device की option पे tap कर देना है और यहाँ पर आपको देखने को मलेगा open beta updates आपको इस option की उपर tap करना है कुछ इस तरीके से जैसे यहाँ पर tap करोगे open beta updates की उपर तो आपका जो device है वो यहाँ से आपको देखने को मल जाएगा beta updates की settings में तो आपको यहाँ से back जाना है और यहां पर आपको देखने को मल जाएगा beta updates आपको beta updates के उपर single tap करना है यहां से आपको select करना है public beta तो जैसे public beta select करोगे आपके सामने 17.5 का beta update जो है वो show होना start हो जाएगा तो कुछ से तरीके से आप 17.5 के beta 3 के update को install कर सकते हो अपने iPhone 13 के उपर तो बात करते हैं कौन-कौन से नई features आई है तो सबसे पहले तो podcast की application में कुछ नई changes आई है जैसे कि अगर मैं इस podcast को as a widget use करता हूँ अपनी home screen के उपर तो यह जो podcast है अपने colors को change करेगा जैसे आप अलग-अलग podcast को play करते रहोगे अपने home screen में अपने widgets के उपर यूज कर सकते हैं अगर उनको कोई भी application बाहर से install करनी है जैसे कि आप android phones में से किसी भी application को install कर पाते हो easily अपने chrome से या किसी भी और browser से I hope आपको यह video पसंद आई होगी अगर video पसंद आई तो please like करें अपने channel को भी जू subscribe करें साथ साथ पैल notification को जूड प्रेस कर दे ताकि आपको हमारी आने वाली हरने वीडियो की notification मलती रहे सो मलते हैं guys अगली वीडियो में so thanks for watching